की विकर में दित्ते सिंग जी माननिया उपद्यक्ष मौदे मैं आज जो माननिया मुख्य मंत्री जीन है दो हजार चौबिस पच्चिस के बजट अनुमान विधान सबा की सबापटल के उपर पेश किये है उसके उपर मैं चर्चा करने के लिए मुझे आज आपके बीच मैं उपस्तित हुआ हूँ और मुझे बहुत गर्व के साथ और गर्व के साथ साथ बहुत संतोश के साथ साथ यह कहने का चुब अफसर मिल रहा है कि मैं हमेशा सही को सही और गलत को गलत बोलने में विश्वास रखता हूँ and I always make it a point that whatever I am saying is corroborated by facts, evidence and figures जो यह budget मानने मुखे मंत्री जी ने पेश किया है यह विप्रीत परिस्तितियों में जो प्रदेश की काले बादल वित्या संकट के प्रदेश के ओपर चाय हुए थे इसके लिए हालां की पिछले एक साल में बहुत से निरनायक और unprecedented कदम उठाये गए हैं कि किस तरीके से हम प्रदेश की आर्थिक स्तिती को प्रदेश के अर्थववस्ता को बेहतर करे उसके लिए लिए गए हैं और हो सकता है कि उसमें से बहुत से ऐसे निरने हो जो कडवे हो जो कठोर हो जो पॉपलिस्ट ना हो जो ऐसे निरने ना हो जो आप एक राजनेतिक मंच के ऊपर जाकर जिसके बारे में बात करें हो सकता है कि वो निरने लोगों को as a whole अच्छे ना लगे मगर they have been taken not for any electoral purposes or for the sake of the populist measure of the government but they have been taken in the larger interest of the state प्रदेश की आर्थिकी को अगले 10, 15, 20 साल के लिए मजबूत करने के लिए ये निरने मुख्यमंत्री जीने सभी cabinet के हमारे सदस्यों के साथ अपने विधायकों के साथ चर्चा करने के बाद लिये है और मुझे खुशी है कि इस स्वित्य वर्ष का जो budget annual budget for the year 2024-25 जो पेश किया गया है 558,444 करोड का an increase of 9.5% from the previous budget of rupees 53,430 करोड ग्रोथ रेट जो इस साल अनुमानित की गई है वो 7.1% as compared to 6.9% of the last financial year in spite of unprecedented climates जो प्रदेश के अंदर हमको देखने को मिली हमको जो मेरा विभाग है खास करके वो इसका सबसे बड़ा भुगुद भोगी प्रदेश के अंदर रहा है प्रदेश में जिस तरीके से आपदाकाल प्रदेश के अंदर आई और अनुमानित किया गया कि around 15,000 करोड का नुकसान प्रदेश के infrastructure को प्रदेश की अर्थववस्था को प्रदेश में जो हमारा industries है प्रदेश में हमारा जो हमारी सडके हैं उनको हुआ है इसके बावजूद उससे एक इसी वित्यवर्ष में बाहर निकलने का जो काम सरकार ने किया है और जो मैंने यह आंकड़े कहे हैं मैं समझता हूँ कि यह अपने आप में हमको केवल खुश करने वाले नहीं है मगर जिस तरीके से इनको पेश किया गया है और जिस तरीके से अगले एक साल में इनको उसके लिए एक रोड मैप बनाया गया है कि हाओ दे हाफ को बी इंप्लिमेंटेड इन वेरियस सेक्टर्स इन दे स्टेट उस चीज को भी हम उसके ओपर भी हम पूरी मजबूती से कार्य कर रहे हैं क्योंकि यह बाते केवल विधान सभा के सभापटल तक ही सीमित नहीं है I can assure the members of the opposition also that when these measures have been taken अलग अलग जो चीजें अभी मैं उसके उपर एक बर्ड़ आई व्यू के साथ बात करूंगा क्यूंकि मैं इन डिटेल हर चीज के बारे मैं नहीं कहना चाहता हूं अगर हम पूरवी भारत की बात करें तो उसमें हाइस्ट जो है वो पर कैपिटा इंकम हिमाचल परदेश को दर्शाता है जो एक बहुत ही बहतरीन कार्या और बहतरीन सोच के साथ इस बजट को प्रस्तूत किया गया है बजट इनिशति ऑफ स्टेप इस तो मेक एस टेट जाइज अगिन फिर फिर एंप्रेंट पर्वेशन सेकर और चाहता है और सबसे बदी बात जो फिरीन कार्ट बबात को पीपलाव सेवंटियर ऑट प्रुटर इंफ्रस्टुक्ट्रुट्रु कर्ण्टर्ट्टर्टर्ट अब टू एज ओफ ट्वेंटी सेवन यह यह जो पिछली बारी एक मुखे मंत्री जीन है तो काशर योजना प्रदेश के अंदर शुरू करी थी उसके बारे में उन्होंने भी कई बार इस सदन में जिकर किया है कि किस नजरिये से इसको प्रदेश के अंदर उतारा गया किस त कदम को एक और नई उन्चाई पर लिजाने के लिए वन स्टेप अहेड यह कदम जो मैंने कहा है यह लिया गया है जो विडो के बच्चों को यहां पे प्री एजुकेशन 27 साल तक देने की बात है यह एक अच्छा निरने सरकार की ओर से लिया गया है जिसके लिए हम इनकी जो है वो प्रशंसा करना चाहते हैं और साथ ही साथ जो हमारा प्रदेश का एक्स्पेंडिचर है उसके ओपर भी मैं जो है जिकर करना चाहूंगा चौबिस पच्चिस में दो हजार चौबिस पच्चिस में जो एस्टिमेटेड 52,965 करोर जो हम निष्टे तोर से क्योंकि जब बजट का पुरा एलोकेशन होता है तो उसमें जो हमारा हमने लोन अलग-अलग एजनसी से लिया हुआ है उसको देना उसकी देंदारी भी करना हमारे लिए राथ मिकता है और वैसे ही जो हमारी रिसीट्स आई है इस साल 424-425, they are estimated to be 42,181 करोड जिसमें भी 4.2% की increase हमारे रिसीट्स में इस बारी आई है जो excluding borrowings है तो ये हमारे लिए एक अच्छी बात है मगर मैं चिंता भी व्यक्त कर रहा हूँ की हमारा revenue deficit प्रदेश का दो हजार चॉबिस पच्छिस का जो estimated है that is around 2% of the grey gross state domestic product which stands at around Rs. 4,513 करोड लोर दे रिसेट्स आई है लिए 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 22, 23, 24, the revenue deficit is expected to be 16.5% higher than the budget estimate तो यह निश्चत तोर से क्योंकि मैं वैसे तो कोई बहुत बड़ा economist नहीं हूँ मगर यह हमारे लिए being part of the government हमारे लिए एक चिंता का विशे है कि किस तरीके से हमको अपने आये के स्तुरोतों को भड़ाना है उसके बारे में जैसा अभी विस्तित में चर्चा करी गई है कि हम industries को प्रदेश के अंदर लाने का प्रयास कर रहे है Honorable Industries Minister ने भी उसके बारे में बात करी है मानने मुखे मंत्री जी ने भी उस पे अपना विशे और अपनी एक सोच बजट के माद्यम से प्रस्तुत करी है और उसके साथ साथ जो और चीज़े हैं प्रदेश में कैसे हमने जो water says लाया गया उससे हमारा जो flowing water और राज्यों में जा रहा है उसके सेस लगाकर प्रदेश की आंदनी को बढ़ाने का एक सफलता पूर्वक प्रयास जो है इस बजट के माद्यम से और पूर्व में जो हमारा पिछला वित्या वर्ष है उसके अंदर भी रहा है और जो अगर हम highlights की इस budget के अंदर बात करें नाचरल फार्मिंग के अंदर राजीव गांधी प्राक्रितिक खेती स्टार्ट अप योजना वस अनौन्स तो प्रमोट नाचरल फार्मिंग maximum of 20 quintals of naturally grown grains per family will be procured at an MSP of rupees 40 per kg and maize will be procured at rupees 30 per kg and MSP on requirement of milk जो है वो इस बारी दिया गया है यह हालां कि इसमें थोड़ी सी कमी जरूर रही है मगर जैसा हमने कहा है कि इसको चरनवत तरीके से हम पूरा कर रहे हैं तो देर आए दुरूस्त आए कहीं से तो हमने इसको शुरू किया है और आने वाले समय में जो हमारी guarantee में हमने बात procurement of milk में चाहे वो भैस का दूध है चाहे वो आपके गाए का दूध है जो बात हमने करी है उसको आने वाले समय तक हम करेंगे यह मैं आपको पुरा विश्वास दिलाना चाहता हूँ health and education यह भी एक बहुत ही महतवपुरन शेत्र है और यहां पर भी by 2026 an integrated public health lab will be established in each district 6,000 nursery teachers will be appointed in 2526 Pado Himachal campaign will be launched to create libraries in 500 educational institutions the state government will bear the transportation cost for children in areas with no primary schools within 5 km radius social welfare में जैसे मैंने आपको कहा कि यह बुखे मंतरी सुकाश्रय योजना शुरू की गई है और वैसे ही ग्रामीन विकास में जो मंडरेगा की ध्याडी को बढ़ाया गया है मैं अक्सर यह बात करता हूँ कि जो काम केंद्र सरकार के माध्यम से करवाये जा रहे है on the floor of the house हमने बहुत बार उसकी परशन्सा करी है मगर मुझे दुख है यह कहते हुए कि आप निंदा करे इस बजट का आप हमको उसमें कोई भी problem नहीं है but at least appreciate the good initiative that have been taken by the congress government by the honorable chief minister तो यह